इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन तबाएं पैरा ओलम्पिक में भारत को एक और गोल्ड मिला है पैरा ओलम्पिक में शूटिंग में भारत को ये गोल्ड मेडल मिला है मनीश नरौल ने शुटिंग में ये गॉल्ड मेडल जीता है तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जो टोक्यो पैरा ओलंपिक से आ रही है भारत की जोली में एक और गोल्ड मेडल आया है और ये गोल्ड मेडल लेकर आए है शूटर मनीश नरौल आपको बता दें कि शूटिंग में मनीश नर्वाल ने ये गोल्ड अपने नाम किया है लगातार पेरा उलम्पिक टोक्यो से जो मेडल्स आ रही है जो खुशखबरियां आ रही है उसका सिलसला जारी है और अगर इस बार के आंकडों की बात की जाए तो सबसे ज्यादा मेडल भारत लेकर आया है और ये तीसरा गोल्ड भारत की जोली में मनीश नर्वाल लेकर आये हैं पहला गोल्ड शूटिंग में आया था दूसरा गोल्ड जैवलिन में आया था तीसरा गोल्ड एक बार फिर से में शूटिंग में मनीश नर्वाल लेकर आये हैं और इसके अलावा हाई जंप में हमें Silver Medal मिला है हाई जंप में बलकि दो Silver Medal मिले हैं और साथी Bronze Medal पर भारत ने कबज़ा किया है इस बार के अगर Medals की बात की जाए तो Medals की संख्या भारत की जोली में अब तक सबसे ज्यादा पिछले 60 सालों से भारत पैरा उलम्पिक्स गेमों में हिस्सा ले रहा है और तब से लेकर अब तक के आंकडों की अगर बात की जाए तो सबसे ज्यादा मेडल भारत की जोली में इस साल आए हैं इससे पहले रियो 2016 पैरा उलम्पिक्स की बात करें तो चार मेडल भारत की जोल तोक्यो फिरालेम्पिक से जो बड़ी खवर आ रही है वो ये कि मिघ्ज 50 मीटर में परा ऑ्लिम्पिक में भारत को एक और गोल्ड मेडल मिला है और यह गोल्ड मेडल भारत को भारती ता ग terrorist이다? р को भारती जूटर ने दिलाया है जेमिन अवनी ने वो मेडल दिलाया था और इस बार मनीश नर्वाल ने भारत को ये मेडल दिलाया है तो लगातार टोक्यो ओलंपिक से जो खबरे सामने आ रही हैं वो बहुत ही अच्छी हैं और बहुत ही खुशियों भरी हैं क्योंकि भारत का पैरा ओलंपिक में जोशी वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ